नमस्कार। क्या आपने कभी सोचा है कि हम किस चीज से बने हैं? हम जब पैदा हुए थे तो छोटे थे, पर अब बड़े कैसे हो गए हैं और आगे जाके और बड़े कैसे हो जाएंगे? हमारे शरीर में अलग-अलग प्रकार की चीजें हैं, जैसे कि त्वचा, बाल, नाखून, रक्त, हृदय, फेफड़े। ये अलग-अलग चीजें क्यों हैं? इन सब सवालों का जवाब ढूंढने के लिए रॉबर्ट हुक नाम के एक वैज्ञानिक ने आज से साढ़े तीन सौ साल पहले पेड़ के तने की छाल का अध्ययन किया। रॉबर्ट हुक ने माइक्रोस्कोप यानी कि सूक्ष्मदर्शी नाम के एक यंत्र का इस्तेमाल किया, जिसको बहुत छोटी चीजें देखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। रॉबर्ट ने जब पेड़ की तने की छाल को माइक्रोस्कोप से देखा तो पाया कि उसमें एक ही आकार के बहुत सारे खाने बने हुए हैं। इन खानों को देख के उनको छोटे-छोटे कमरों की याद आ गई। अंग्रेजी में इन छोटे कमरों को जो कहा जाता है, उन्होंने इन छोटे खानों को वही नाम दे दिया, सेल। सेल, जिसे हम कोशिका कहेंगे, का जब और अध्ययन किया गया तो पाया गया कि हमारे चारों ओर सभी जीव-जंतु कोशिकाओं से बने हुए हैं। इंसान, जानवर, पेड़-पौधे, छोटे और बड़े कीड़े, ये सभी कोशिकाओं से बने हुए हैं। इसी वजह से कोशिका को जीवन की मौलिक इकाई यानी कि Fundamental Unit of Life कहा जाता है। इस पाठ में हम कोशिका का गहराई से अध्ययन करेंगे। हम पढ़ेंगे कि एक कोशिका के अंदर क्या-क्या होता है और किस तरह से कोशिका वह सारी प्रतिक्रियाएं करती है जिसकी वजह से वो सभी जीवों को बनाती है। हम देखेंगे कि एक कोशिका स्वयं किन हिस्सों से बनी होती है और ये हिस्से कोशिका को उसके काम करने में कैसे सहायता करते हैं। आइए देखते हैं।